हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चन। ESIC exam में आए हुए क्वेश्चन हैं। बहुत ही सिंपल टाइप के क्वेश्चन हैं, लेकिन बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं। दोबारा से भी जो है किसी एग्ज़ाम में देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है अपने पास में, removal of the gall bladder in a man could lead to, कि गोल ब्लैडर को जब हम रिमूव कर देते हैं तो उससे क्या हो सकता है। गोल ब्लैडर को रिमूव हम जब कर देते हैं, मीन्स कोलेसिस्टेक्टमी कर देते हैं, तो उसका जो है प्रभाव पूछा है, क्या उससे जॉन्डिस हो सकता है, क्या इंटेस्टाइन की एसिडिटी जो है वो बढ़ सकती है, क्या फैट डाइजेशन जो है वो इम्पेयर्ड हो सकता है, या फिर प्रोटीन डाइजेशन जो है वो इम्पेयर हो सकता है। तो देखो जॉन्डिस जो है वो डिजीज़ है जहाँ पे क्या है बिलिरुबिन पिगमेंट जो है वो बढ़ जाता है ड्यू टू मोर जो है आरबीसी लाइसिस, या फिर जब ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है कॉमन बाइल डक्ट में तब जो है ये बढ़ जाता है। उस कंडीशन को हम कहते हैं जॉन्डिस। तो जो है जॉन्डिस का गोल ब्लैडर रिमूवल से कोई लेना देना नहीं है। एसिडिटी जो है इंटेस्टाइन की एसिडिटी बढ़ जाएगी कि गोल जूस जो है, बाइल जूस जो होता है वो एल्कलाइन नेचर का होता है, और ये गैस्ट्रिक पीएच जो है उसके साथ में मिलके, गैस्ट्रिक जूस जूस के साथ में मिलके और जो फ्लूइड की जो एल्कनिटी है उसको लगभग जो है नॉर्मल बना लेते हैं। लेकिन जो है गोल ब्लैडर खुद जो है बाइल जूस नहीं बनाता है। बाइल जूस जो है सिक्रेट होता है लीवर से, ये सिर्फ वहाँ पे स्टोर होता है और वो कंसनट्रेटेड होता है। स्टोर करने का काम और उसको कंसंट्रेशन करने का काम करता है गोल ब्लैडर, ना कि उसको फॉर्मेशन का। तो ये आंसर भी गलत हो गया। Impair of fat digestion, yes, जो फैट डाइजेशन जो है गोल ब्लैडर रिमूव करने से वो इम्पेयर होगा, क्योंकि जो कंसनट्रेटेड जो बाइल जूस जो आ रहा था वो अब नहीं आ पाएगा, तो उस वजह से जो है फैट डाइजेशन जो है वो डिले होता है और साथ में डिक्रीज होता है, कम होता है। जबकि प्रोटीन का डाइजेशन जो है वो प्रोटियोलाइटिक एंजाइम करते हैं, जैसे कि पेप्सिन वगैरह हुआ, ठीक है। तो यहाँ जो है प्रोटीन के डाइजेशन से बाइल जूस का कोई लेना देना नहीं है। बाइल जूस जो है उसका लेना देना है सिर्फ और सिर्फ किससे, गोल ब्लैडर रिमूवल से, कि जब गोल ब्लैडर रिमूवल होगा तो फैट डाइजेशन जो है वो इम्पेयर्ड हो सकता है। नेक्स्ट है पल्स प्रेशर क्या होता है। पल्स प्रेशर अभी एक रिसेंट वीडियो अपने अपलोड किया था ब्लड प्रेशर का, ब्लड प्रेशर का कि ब्लड प्रेशर में जो हाईएस्ट जो प्रेशर अपने को मिलता है जिसको हम कहते हैं systolic blood pressure, systolic BP, और एक जो नीचे वाला जो हमें मिलता है उसको हम कहते हैं क्या, डायस्टोलिक बीपी।
हार्ट के कॉन्ट्रैक्ट करने पे होता है सिस्टोलिक बीपी मिलता है हमें, और जब वो डायस्टोल कंडीशन में रहता है, रिलैक्स कंडीशन में रहता है, तो कौन सा बीपी आता है अपना? डायस्टोलिक बीपी। कितना कितना होता है? सिस्टोलिक होता है 120 और डायस्टोलिक कितना होता है? 80 एम एम एच जी। ठीक है, इनके दोनों के बीच का डिफरेंस जो है उसी को ही हम कहते हैं क्या? Pulse pressure. कितना होता है डिफरेंस? 40 एम एम एच जी। कितना होता है? 40 एम एम एच जी। तो आप देख लो, difference between systolic and diastolic blood pressure known as pulse pressure. Pressure in the pulmonary artery नहीं, ये नहीं है। डायस्टोलिक प्रेशर क्या होता है? ये कम प्रेशर होता है जब ब्लड सस्टेन होता है, जब हार्ट रिलैक्स कंडीशन में होता है, उस समय लगने वाला प्रोसीजर होता है कौन सा? डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। कितना होता है? 80 M M H G. Systolic blood pressure जो है जब आता है, जब हार्ट जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो उस समय हमें मिलता है कितना होता है? 120। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a common symptom of active tuberculosis. कि एक्टिव टीबी जो है, मीन्स टीबी अभी जो है एक्टिव फेज में है, ठीक है, उस समय जो है क्या कॉमन सिम्टम देखने को मिलेगा? तो टीबी जो है उसके कुछ कॉमन सिम्टम होते हैं, जैसे कि वेट लॉस। क्या होता है? Weight loss, night sweating, low grade fever हमेशा रहता है उसको, ठीक है। तो आंसर यही मिल गया आपको कि मार्क्ड वेट लॉस में देखने को मिलेगा। अगर एक्टिव टीबी का पेशेंट है तो उसमें जो है वेट लॉस जो है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। डिस्निया ऑन एक्सर्शन जो है वो टीबी में होता है, बट लेट फेज में देखने को मिलता है, ठीक है। वेट लॉस जो है वो आपको स्टार्टिंग से ही देखने को मिल जाता है। तो कॉमन फीचर जो है वो ये होगा, क्या होगा? Weight loss. Mental status change जो है वो देखने को नहीं मिलता है, ठीक है, और मिलता भी है तो एम डी आर टी बी जब लास्ट फेज होती है उसी समय देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट है loss of appetite, gastrointestinal disorder and muscular weakness are deficiency symptom of. कि ये किसके सिम्टम है? तीन सिम्टम पूछे हैं, लॉस ऑफ एपेटाइट, जीआईटी के सिम्टम्स और मस्कुलर वीकनेस। ये तीनों जो है वो सिम्टम कौन से विटामिन की डेफिशिएंसी में देखने को मिलते हैं? <coughs> विटामिन ए जो है इसमें अपने को देखने को मिलते हैं, ये आई डिजीज से रिलेटेड है। विटामिन सी कोज करता है स्कर्वी, और स्कर्वी के सिम्टम में ये तीनों कभी नहीं आते। विटामिन डी जो है वो बोन हेल्थ से रिलेटेड है, ठीक है, तो ये भी बोन हेल्थ से रिलेटेड सिम्टम नहीं है। क्या बचा? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जो है उसकी कमी से जो है वो देखने को ये सारे सिम्टम जो है वो मिलते हैं। विटामिन बी जो है उसकी सिम्टम्स जो हैं उसमें ये हो सकते हैं, क्योंकि विटामिन बी जो है उसमें vitamin B one thiamine, vitamin B three niacin, vitamin B six, B twelve. तो एक कॉम्प्लेक्स सीरीज है विटामिन की जहाँ पे जो है इस प्रकार के डिजीज़ के सिम्टम्स जो हैं वहाँ देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो है वो क्या होगा? Vitamin D. Approximate volume of blood at birth, birth के समय जो है अप्रोक्सीमेट ब्लड वैल्यू पूछा है कितना होता है, और ये पूछा है पर एम एल पर के जी, ये मतलब जो है के जी वाइज जो है वो कितना होगा, 85 M L पर के जी बॉडी वेट होगा, या 110 एम एल जो है पर के जी होगा, या 125 एम एल पर के जी होगा, या 60 एम एल जो है वो पर के जी होगा। तो देखो एक अडल्ट ह्यूमन की बात करें तो अपने में जो ब्लड होता है वो होता है 80 एम एल पर के जी। बच्चों की बात करें, और बच्चे कौन से, फुल टर्म जो नियोनेट होते हैं फुल टर्म, उनमें देखने को मिलता है 85 एम एल पर के जी। लेकिन जो प्री टर्म जो होते हैं उनमें देखने को मिलता है 109 मीन्स 1010 एम एल पर के जी तक भी जो है अपने को देखने को ब्लड वॉल्यूम देखने को मिलता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है प्री टर्म नहीं पूछा है अपने को, तो प्री टर्म नहीं पूछा है तो अपन जो है इसका टर्म जो है मान के ही आंसर करेंगे। इसी में आंसर जो है दो हैं, तो हम किस आंसर पे जाएंगे, 85 एम एल पर के जी पे जाएंगे, क्योंकि यहाँ प्री टर्म का जो है उसने नहीं पूछा है। अगर प्री टर्म का पूछा तो आंसर बी होता, लेकिन यहाँ पे पूछा है कि जो है वैसे ही पूछा है एट बर्थ पे कितना होता है, तो एट बर्थ जो है हम मानेंगे कि उसमें फुल टर्म बर्थ होगा। ठीक है, तो अगर फुल टर्म बर्थ है तो कितना मानेंगे अपन, 85 M L पर K G body weight. Urinary bladder is line with, means urinary bladder की जो इंटरनल जो मसल हैं वो किसकी बनी होती हैं, क्या वो सूडो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम की होती हैं, सिंपल एपिथेलियम या स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम या फिर ट्रांजिशनल एपिथेलियम। तो जो है यूरिनरी ब्लैडर जो है उसमें ट्रांजिशनल एपिथेलियम जो सेल्स हैं वो देखने को मिलती हैं इंटरनल लाइनिंग में। इंटरनल जो म्यूकोजा जो है वो बनी होती है किससे, ट्रांजिशनल एपिथेलियम से, जबकि स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम जो है वो अपने को स्किन सरफेस पे देखने को मिलती है। स्किन जो है वहाँ पे अपने को देखने को मिलती है क्या, stratified epithelium.
नेक्स्ट क्वेश्चन है R H factor can produce. R H factor पूछा है यहाँ पे, आर एच फैक्टर से क्या हो सकता है? तो देखो कि हम जब पढ़ते हैं कि एक आर एच नेगेटिव मदर हो और उसका होने वाला बच्चा जो है वो R H positive blood group का हो, तो जब लेबर होता है तो ब्लड जो है मिक्सिंग होता है तो उससे होती है आर एच इनकम्पेटिबिलिटी। क्या होता है? R H incompatibility. R H incompatibility का अगर केस अपने को देखने को मिलता है कि अगर मदर का ब्लड ग्रुप नेगेटिव है और उसका होने वाला बच्चा जो है, जो बच्चा हुआ है उसका पॉजिटिव ब्लड ग्रुप है, तो हम विद इन सेवेंटी टू our जो है रोगाम लगाते हैं, एंटी डी, एंटी डी जो है वो लगाया जाता है। अगर नहीं लगाया जाता है तो नेक्स्ट प्रेगनेंसी में जो है वो यहाँ पे हीमोलाइटिक डिजीज कोज करता है, जिसको हम कहते हैं एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस। ठीक है, सिकल सेल एनीमिया जो है वो एक एक्वायर्ड एनीमिया टाइप है जिसमें कि जो है सिकल सेल की जो है आरबीसी हो जाती है। ठीक है, एक टर्नर सिंड्रोम जो है वो है जहाँ पे अक्स जो गुणसूत्र जो है, जो क्रोमोसोम है उसकी कमी देखने को मिलती है। एड्स जो है वो एचआईवी से होने वाला एक क्या है सिंड्रोम है जिसमें कि बहुत सारे डिजीज़ देखने को मिलती हैं, इसका नाम दे, हम देते हैं एड्स। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा डी, डी इसका राइट आंसर है। एंटीडोट पूछा है मैग्नीशियम सल्फेट का, मैग्नीशियम सल्फेट का एंटीडोट पूछा है, और मैग्नीशियम सल्फेट का जो एंटीडोट है वो होता है कैल्शियम ग्लूकोनेट। क्या होता है? Calcium gluconate. नैलोर्फिन हाइड्रोक्लोराइड जो है वो ओपियोइड का एंटीडोट होता है। ओपियोइड जो है वो एंटागोनिस्ट होता है कौन? नैलोर्फिन हाइड्रोक्लोराइड। नेक्स्ट है oedema is due to, oedema क्यों होता है? इंक्रीज कैपिलरी परमेबिलिटी। क्या कैपिलरी जो है उनकी परमेबिलिटी जब बढ़ जाती है और फ्लूइड शिफ्ट हो जाए इंटरस्टिशियल स्पेस में तब एडिमा होता है क्या? या इंक्रीज परमिएबिलिटी, या तो परमिएबिलिटी बढ़ जाए या फिर जो यहाँ लगने वाला जो प्रेशर है वो ज़्यादा हो तो प्रेशर की वजह से जो है वो फ्लूइड शिफ्ट हो जाए कैपिलरी के बाहर, उससे एडिमा हो सकता है। या reduce return flow of lymph, lymphatic vessels पड़ी हैं, लिम्फेटिक वेसल्स जो हैं वो कैपिलरी के एंड से ही निकलती हैं, लेकिन कहाँ से निकलती हैं? जो इंटरस्टिशियल जो स्पेस होता है वहाँ से ये अराइज होती हैं।
इंटरस्टिशियल स्पेस क्या है कि दो सेल के बीच या फिर ब्लड वेसल और सेल के बीच जो स्पेस होता है वो होता है इंटरस्टिशियल स्पेस। तो यहाँ पर जो फ्लूइड इकट्ठा हुआ है उसको लेके जाती है वापस कौन, लिम्फेटिक वेसल, और ले जाके मिला देती है इन्फीरियर वेना केवा में, वापस से किसमें मिल जाती है, ब्लड में मिल जाती है। ठीक है, तो जब लिम्फ का रिटर्न जो है वो रिड्यूस हो तो भी एडिमा हो सकता है। मीन्स ये तीनों ही ऑप्शन ऐसे दे रखे हैं जहाँ पे एडिमा हो सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा D, all of the above. Next है most common symptom of hypoglycaemia, कि हाइपोग्लाइसेमिया जब भी देखने को मिलता है तो मोस्ट कॉमन सिम्टम क्या मिलता है। पहला ऑप्शन कह रहा है एनोरेक्सिया होगा क्या? एनोरेक्सिया नहीं होता है। जब भी हाइपोग्लाइसेमिया होगा, जब भी बॉडी में ग्लूकोज की कमी होगी तो उल्टा भूख लगती है, भूख ज़्यादा बढ़ जाती है। ठीक है, और एनोरेक्सिया कह रहा है कि भूख नहीं लगेगी, तो इसका मतलब ये है कि ये ऑप्शन यहीं गलत हो गया। ब्रेडिकार्डिया, जब भी जो है हाइपोग्लाइसेमिया जब होता है तो जब ग्लूकोज की सप्लाई पूरी बॉडी में नहीं होती है तो उस समय हमें देखने को मिलता है टैकीकार्डिया। टैकीकार्डिया होता है ताकि जो बचा खुचा जो ग्लूकोज है वो जल्दी से जल्दी जो है वो बॉडी ऑर्गन तक पहुंचे। ठीक है, टैकीकार्डिया देखने को मिलता है। तो ये ऑप्शन भी यहीं गलत हो गया, ये कह रहा है कि ब्रेडिकार्डिया होता है। नर्वसनेस और डायफोरेसिस, यस नर्वसनेस और डायफोरेसिस जो है वो देखने को यहाँ पे मिलता है। इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन सी ही होगा। कुसमुल रेस्पिरेशन देखने को मिलता है हाइपोग्लाइसेमिया में, बट ये एसोसिएटेड होता है डायबिटीज़ से, और डायबिटीज़ से भी क्या, डायबिटिक कीटोएसिडोसिस जब देखने को मिलता है तो डायबिटिक कीटोएसिडोसिस की कंडीशन में होता है क्या, कुसमुल रेस्पिरेशन। ठीक है, तो डी जो है वो इसका राइट आंसर नहीं है। तो सिर्फ और सिर्फ मिला क्या अपने को, ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर होगा कि नर्वसनेस जो है वो देखने को मिलती है, साथ में जो है वो स्वेटिंग अपने को देखने को मिलती है। Which of the following sign and symptom indicate salicylate toxicity? Salicylate की टॉक्सिसिटी हुई है उससे हमें कैसे मालूम पड़ता है? तो जब भी देखो टॉक्सिसिटी होती है तो जो है हार्ट रेट जो है मोस्ट ऑफ कॉमन जो है वो बढ़ती है। ठीक है, पिंक कलर का यूरिन इसमें नहीं आता है। इसका जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है आपको याद रखना पड़ेगा, वो होता है टिनाइटस।
वो होता है क्या? Tinnitus, means ringing in the ear, की कुछ घंटी सी जो है बजती हुई सुनाई देती है सैलिसाइलेट टॉक्सिसिटी में। तो राइट आंसर जो है वो होगा C. Sprain is due to pulling off. Sprain जो है वो किसके खींचने से होता है? स्प्रेन जो है तो देखो दो टर्म होती हैं, स्प्रेन और एक होता है स्ट्रेन, ठीक है। इनको दोनों ही एक तरीके के खिंचाव हैं, लेकिन स्ट्रेन जो है वो होता है टेंडन में। S T T T word आ गया यहाँ पे, टी से नाम याद रख लो, टेंडन। और स्प्रेन जो है वो होता है लिगामेंट में, वो किस में होता है? लिगामेंट में। तो आंसर आपको यहाँ मिल गया होगा, इसका आंसर होगा सी, लिगामेंट में जो है आपको देखने को मिलता है। तो टेंडन जो है वो बोन को जोड़ते हैं, बोन टू मसल जो है ये आपस में अटैच होते हैं, जबकि लिगामेंट जो हैं वो जुड़ते हैं हमेशा बोन टू बोन। एक बोन को बोन को जोड़ने का काम जो है वो करते हैं कौन? लिगामेंट। और टेंडन जो हैं वो जोड़ते हैं किसको? बोन और मसल को जो हैं वो जोड़ते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो है आपको मिल गया, क्या होगा? C. Largest gland in the human body, largest gland पूछी है ह्यूमन बॉडी में, तो वो होगा क्या? लीवर। लीवर जो है वो इसका राइट आंसर होगा। लीवर जो है वो लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन भी है, ठीक है। India's national health policy was approved in the parliament. National health policy जो है वो कब पार्लियामेंट में आई थी? तो देखो नेशनल हेल्थ पॉलिसी जो है उसके तीन अमेंडमेंट आ चुके हैं। पहला आया था 1993 में, दूसरा आया था 2002 में और तीसरा आया है 2017 में, ठीक है। तो ये आया है तो आपको आंसर जो है मिल गया, कब आई थी? 1983 जो है वहाँ पर ये अप्रूव की थी और उसी साल इसको लागू भी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, antenatal mother is order to have diet that contain 90 gram of protein each day. कि एक एंटीनेटल मदर जो है उसको 90 ग्राम जो है प्रोटीन बताई है per day. How many calorie will protein contribute to her daily weight? तो जो है ये 90 ग्राम जो कैलोरी है, 90 ग्राम जो प्रोटीन है उससे उसको कितनी कैलोरी जो है वो मिलेगी? क्या 540 मिलेगी, क्या 180 या वन एट वन जीरो या फिर 360 कैलोरी मिलेगी उसको? तो देखो एक ग्राम फैट से अपने को मिलती है 9 कैलोरी, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से मिलती है चार कैलोरी और एक ग्राम प्रोटीन से भी मिलती है कितनी? चार कैलोरी। इसका मतलब ये है कि नब्बे ग्राम जो है उसको हम चार से गुणा कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा? कैलोरी मिल जाएगी। तो आंसर मिल गया आपको। आंसर क्या होगा? डी। डी जो है वो उसका राइट आंसर है। The blood vessel in which oxygen content is highest in the foetus, कि वो ब्लड वेसल का नाम बताओ जो कि फिटस में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन कंटेंट लेके जाती है। ठीक है, तो वो क्या होती है? तो देखो वो होती है क्या? अम्बिलिकल वेन, पहला ही इसका आंसर है, जो कि मदर जो है, ठीक है, वहाँ से लेके जाती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। यहाँ पे ये जो है एक्सेप्शन है, ठीक है, पहला होता है पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वेन में, दूसरा होता है अम्बिलिकल वेन और अम्बिलिकल आर्टरी में। ये चार एक्सेप्शन जो हैं वो हमेशा याद रखना। यहाँ पे ये लेके जाती है pure oxygenated blood to the foetus, और वहाँ से अम्बिलिकल आर्टरी जो है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मीन्स CO2 वाला ब्लड लेके आती है वापस मैटरनल सर्कुलेशन में। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? अम्बिलिकल वेन. ठीक है, एरोटा और ये जो हैं वो नहीं है। सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कंसंट्रेशन जो है ऑक्सीजन की वो देखने को मिलती है कहाँ पे? अम्बिलिकल वेन में। ये फीटल सर्कुलेशन से क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन जो है वो है कहाँ से? फीटल सर्कुलेशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिकेट्स किसकी कमी से होता है? Rickets due to deficiency of, तो विटामिन बी जो है उसकी कमी से बहुत अलग अलग टाइप की बीमारियां होती हैं, वो डिपेंड करेगा कौन सी विटामिन की कमी से जो है कौन से विटामिन की कमी हो रही है। विटामिन बी वन है, विटामिन बी थ्री है, बी सिक्स है, बी ट्वेल्व है। विटामिन सी जो है उससे होता है स्कर्वी। विटामिन डी की कमी से होता है रिकेट्स। विटामिन ए की कमी से होता है नाइट ब्लाइंडनेस। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? डी, जिसमें कि जो है बो टाइप के बोन जो हैं, धनुषाकार बोन जो हैं वो देखने को मिलती हैं रिकेट्स। ठीक है, विटामिन डी की डेफिशिएंसी से होता है। Progesterone is secreted by, progesterone hormone जो है वो किससे सिक्रेट होता है? तो देखो जब भी कंसेप्शन हो जाता है और इम्प्लांटेशन जब हो जाता है बेबी का, तो जब भी कंसेप्शन हो जाता है तो ग्राफियन फॉलिकल जो है उससे ओवम निकलता है, और ओवम बचने के बाद जो ग्राफियन फॉलिकल जो है वो कन्वर्ट हो जाती है कार्पस ल्यूटियम में, जो कि प्लासेंटा कंप्लीट जो बनने तक क्या करती है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का सिक्रेशन करती है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो है वो क्या होगा?
कार्पस ल्यूटियम, ठीक है। कार्पस एल्बिकेंस जो है वो कोई हार्मोन सिक्रेट नहीं करती है और ग्राफियन सेल जो हैं, ग्राफियन फॉलिकल जो है वो मैच्योर होते हैं, जिससे कि क्या हो निकलता है, ओवम निकलता है। और पिट्यूटरी ग्लैंड से जो है वो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन सिक्रेट नहीं होता, इससे होता है एफ एस एच। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, C. pH of the fresh urine, fresh urine की जो है पीएच पूछी है। पीएच जो है एक यूरिन की वो वेरी करती है सिक्स टू सेवन पॉइंट फाइव के बीच। तो एक फ्रेश यूरिन जो है उसकी पीएच हम मानते हैं सिक्स, कि यूरिन अगर फ्रेश है, उसको किसी प्रकार के डिजीज नहीं है, तो उसकी पीएच जो है वो मानी गई है कितनी, सिक्स जो है वो इसकी पीएच मानते हैं। Which vitamin is called beauty vitamin? Beauty जो है मीन सुंदरता बढ़ाने में, सुंदरता जो है मेंटेन रखने में कौन सा विटामिन आता है, तो वो आता है विटामिन ई। विटामिन ई जो है वो ब्यूटी विटामिन कहलाता है। जितने भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स आते हैं, ठीक है, उनमें विटामिन ई जो है वो ज़रूर आता है। आपने टीवी पे ऐड देखा होगा, ठीक है, कि जो भी कोई भी दिखाते हैं फेयर एंड लवली या फिर फलाना फलाना जो भी है, पॉन्ड्स क्रीम वगैरह, उसमें दिखाते हैं कि विद विटामिन ई, ठीक है, तो वो यही काम है, क्योंकि ये ब्यूटी ब्यूटी जो है प्रोडक्ट्स में यूज होता है, जिसको हम कहते हैं beauty vitamin, vitamin E. Vitamin K जो है वो हेल्प करता है ब्लीडिंग जो है उसमें, मीन्स ब्लीडिंग को जो क्लोटिंग जो है उसमें हेल्प करता है ये। विटामिन सी जो है उससे होता है स्कर्वी, विटामिन डी जो होता है उससे रिकेट्स, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर मिल गया A. The measure of health status of children in a community is, कि कम्युनिटी में बच्चों के हेल्थ स्टेटस का हम किससे पता लगा सकते हैं? क्या मैटरनल मोर्टेलिटी रेट से लगा सकते हैं, क्या क्रूड डेथ रेट से लगा सकते हैं, या इन्फेंट मोर्टेलिटी से, या क्रूड बर्थ रेट से? तो देखो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट जो है वो होती है कि वहाँ पर डेथ कितनी हुई है और रिप्रोडक्टिव एज में कितनी महिलाएं हैं, उसको जो है गुणा करते हैं हज़ार से, तब अपने को निकल के आती है क्या, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। तो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट जो है वो डिनोट करती है कि रिप्रोडक्टिव एज में जो है कितनी महिलाओं की डेथ हुई है। तो वो तो बच्चों की हेल्थ थोड़ी बता रही है, ये तो मदर की हेल्थ जो है वो बता रही है। ज़्यादा होगी तो इसका मतलब ये है कि मदर की हेल्थ वहाँ पे बहुत ही कम है।
क्रूड डेथ रेट जो है वो बताती है कि एक साल में कितनी जो है मौतें हुई हैं और वहाँ की मिड ईयर पॉपुलेशन कितनी थी उसको गुणा करते हैं अपन थाउजेंड से, तब निकल के आती है क्रूड डेथ रेट। ठीक है, तो जो है ये तो हमेशा जो है डेथ को डिनोट करती है। क्रूड बर्थ रेट जो है वो सेम ही है, वहाँ पे मौत की जगह अपने को बर्थ रखना है, मिड ईयर पॉपुलेशन और गुणा थाउजेंड। तो ये हमेशा डिनोट करती है किसको, बर्थ को। अगर कम्युनिटी में अगर अपने को बच्चों के हेल्थ स्टेटस का पता लगाना हो तो हम हमेशा काम में लेते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। अगर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट ज़्यादा होगी तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पर जो है बच्चों की हेल्थ जो है वो बहुत ही कम है। तो इसीलिए जो है यहाँ पे राइट आंसर जो है वो होगा क्या, सी। सी जो है वो यहाँ राइट आंसर है। Number of spinal nerve in a man are, कि एक ह्यूमन में, एक मैन में कितनी स्पाइनल नर्व होती हैं, क्या थर्टी थ्री होती है या ट्वेल्व होती है या इलेवन। तो देखो इलेवन तो बिल्कुल भी नहीं होती है, ट्वेल्व भी नहीं होती है, या तो होती है थर्टी वन या होती है थर्टी थ्री। देख लेते हैं कैसे होती हैं। पहले हम देखते हैं वर्टिब्रा। वर्टिब्रा कौन कौन सी होती हैं, सी सेवन सर्वाइकल कितनी होती है, सात, थोरेसिक कितनी, बारह, ठीक है, फिर लंबर पाँच, सेक्रम में पाँच, फ्यूज बोन एक है बट पाँच जो है वर्टिब्रा है, कोकिक्स में चार वर्टिब्रा है, फ्यूज बोन वन है, ठीक है। तो जो है हर वर्टिब्रा से क्या निकलती है, एक स्पाइनल नर्व निकलती है। सर्वाइकल जो है नर्व होती हैं आठ, कितनी होती हैं, आठ। थोरेसिक जो हैं वो होती हैं बारह, लंबर होती हैं पाँच, सेक्रम होती हैं चार, और सॉरी सेक्रम होती है पाँच और कोकिक्स होती है एक। जोड़ देंगे कितना होता है, आठ और बारह बीस और दस तीस और एक इकतीस। तो स्पाइनल नर्व जो हैं वो होती हैं थर्टी वन पेयर। पेयर क्यों? क्योंकि जैसे कि ये अपनी वर्टिब्रा है तो दोनों साइड निकलती हैं, ठीक है, इसीलिए इनको हम हमेशा जो है वो पेयर में बताते हैं। कितनी होगी, thirty one pair. Kartar Singh committee is otherwise known as, Kartar Singh committee का दूसरा नाम क्या है? तो करतार सिंह जो है वो बहुत ही मल्टीपर्पज़ आदमी थे भाई, मल्टीपर्पज़ जो है काम करने वाले थे करतार जी, तो इसीलिए उन्होंने दी थी क्या, मल्टीपर्पज़ हेल्थ कमेटी। क्या दी थी? मल्टीपर्पज़ हेल्थ कमेटी, वो दी थी किन्होंने, करतार सिंह ने। तो इसका राइट आंसर जो है वो होगा C.
एक होता है health survey and development committee, ये कमेटी कौन सी है भाई, इसका नाम क्या है? और एक है डी हेल्थ सर्वे और प्लानिंग कमेटी। तो हेल्थ सर्वे और डेवलपमेंट कमेटी जो है वो भोर कमेटी है, ठीक है, क्योंकि बी के बाद जस्ट बाद आता है डी, बी सी डी, ठीक है। तो डेवलपमेंट जहाँ नाम आ गया वहाँ भाव भोर कमेटी बता दो। और जहाँ पे जो है मुडालियर जो नाम आ जाए तो वहाँ कौन सी होगी, प्लानिंग कमेटी होगी। मुडालियर कमेटी जो है वो थी हेल्थ सर्वे और planning committee. M N O P, M N O P, M के पास ही है ये नाम पी, तो इसीलिए इसको इस प्रकार से आप याद कर लो। तो ये कौन सी होगी, ये होगी मुडालियर कमेटी, ये हो गई भोर कमेटी, और ये है मल्टीपर्पज़ आदमी कौन था, करतार सिंह जी, ठीक है। तो उन्होंने दी थी कौन सी, multipurpose committee. Which of the following food constituent are more required by pregnant women? Pregnant women में इनमें से दिए गए में से सबसे ज़्यादा क्या चाहिए, ठीक है, विटामिन सी। इसका मतलब ये है कि प्रेगनेंसी में जिस चीज़ की कमी होती है वो पूछना चाहता है। प्रेगनेंसी में मोस्ट कॉमन देखने को मिलता है iron deficiency anaemia. Iron deficiency anaemia जो है वो मोस्ट कॉमन देखने को मिलता है ड्यू टू हीमोडाइल्यूशन, ठीक है, हीमोडाइल्यूशन वहाँ होता है सेकंड ट्राइमेस्टर में, ठीक है, तो एच बी भी वहाँ कम देखने को मिलता है। तो श्योर सी बात है कि किस चीज़ की कमी ज़्यादा होती है प्रेगनेंसी में, आयरन की, ठीक है। तो आयरन जो है वो हमें प्रेगनेंसी में ज़्यादा देना होता है। तो आंसर हमें मिल गया क्या, बी। नेक्स्ट है cessation of menstrual cycle is called, कि मेंस्ट्रुअल साइकिल जब सीज हो जाती है, कम्प्लीटली बंद हो जाती है, तो उसको हम क्या कहते हैं। तो देखो स्टार्ट होना तो है मीनार्च, ठीक है, और स्टॉप होना है क्या, मीनोपॉज। क्या होना है, मीनार्च। तो मीनार्च जो है वो आता है कब, प्यूबर्टी पे। कब आता है, प्यूबर्टी। प्यूबर्टी मीन्स बारह से तेरह साल की उम्र, जहाँ पर जब प्यूबिक हेयर और जो है वो देखने को मिलते हैं। प्यूबर्टी का मतलब एक तरीके से ये है कि अब ये लड़का और एक लड़की एक सेक्सुअली जो है मैच्योर माने जाएंगे, कि सेक्सुअल जो डेवलपमेंट जो है इनका रिप्रोडक्टिव जो डेवलपमेंट है वो इनमें अब हो चुका है। जैसे कि प्यूबिक हेयर देखने को मिलता है मेल में, जो है वॉइस जो है वो हैवी देखने को मिलती है, तो वो होती है प्यूबर्टी। ओवुलेशन जो है वो हर साइकिल में जो है फोर्टीन डे पे होता है, जहाँ पे एक जो मैच्योर ग्राफियन जो फॉलिकल है वो ओवम जो है वो साइड जो है वो रिलीज करती है, ठीक है, कि ताकि स्पर्म का जो है वो कांटेक्ट हो और कंसेप्शन हो और क्या हो, प्रेगनेंसी जो है वो हो। इम्प्लांटेशन क्या है कि प्रेगनेंसी होने के बाद जो फर्टिलाइज जो ओवम है वो है वो ट्रेवल करता हुआ जो है यूट्रस में आता है और एक जगह फिक्स साइट पे आके अटैच होता है, उसको हम क्या कहते हैं, इम्प्लांटेशन कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हमें मिल गया D menopause. Which of the following is a mechanical method of contraception. Contraception का एक मैकेनिकल मेथड पूछा है। एमटीपी जो है वो क्या है कि एक अबॉर्शन का टाइप है, अबॉर्शन का एक मेथड है जहाँ पे हम लीगली जो है 22 वीक तक अबॉर्शन जो है वो करवा सकते हैं। वैसेक्टमी एक परमानेंट स्टरलाइजेशन है। क्या है? परमानेंट जो है स्टरलाइजेशन है, मीन्स मेल जो है वो करवा सकता है, ठीक है। फीमेल में होता है क्या, हिस्टेक्टमी जो है वो करवा सकते हैं। माला डी जो है वो क्या है, ये ओरल पिल के रूप में मिलती है, ये हार्मोनल मेथड है। क्या है? हार्मोनल मेथड है। जबकि कॉन्डोम जो है वो आते हैं मैकेनिकल मेथड में, मैकेनिकल कॉन्ट्रासेप्शन में। तो आंसर मिल गया मेरे ख्याल से, कॉन्डोम जो है वो किस में आएंगे, मैकेनिकल कॉन्ट्रासेप्शन मेथड में आएंगे। For continuous administration of oxygen for a longer period, लंबे समय तक ऑक्सीजन एडमिनिस्टर करना है हमें, तो nasal catheter should be changed. तो नेजल कैथेटर लगाया हुआ है तो उसको कब हमें चेंज करना है, हर बारह घंटे में, हर छः घंटे में, हर अड़तालीस घंटे में या हर चौबीस घंटे में। तो देखो नेजल कैथेटर क्या होता है, ये जो है इस प्रकार से होता है दिखने में, जो कि अटैच होता है, ठीक है, ऑक्सीजन सोर्स से, जहाँ से जो है ऑक्सीजन आती रहती है, ठीक है। ये वन साइडेड होता है, पेन की तरह ही एक ट्यूब सी होती है जो या, या तो हम राइट नोस्ट्रिल में लगाते हैं या फिर लेफ्ट नोस्ट्रिल में लगाते हैं, ठीक है। जो दोनों में लगता है उसको हम कहते हैं नेजल कैनुला, नेजल प्रॉन्ग्स, ठीक है। जो सिंगल लगता है वो होता है कैथेटर, ठीक है। तो क्या है कि ये नोस्ट्रिल जो है उसको इरिटेट करता है, साथ में बर्न भी करता है, क्योंकि आप जानते हो कि ऑक्सीजन जो है वो ड्राई गैस होती है, बर्न भी करती है। तो इसको जो है हम हमेशा जो है एट आवर्स में हमें चेंज करना होता है। कब चेंज करना होता है? एट आवर्स में। तो एट आवर्स के आसपास का ऑप्शन जो है वो खोजो, क्या होगा? सिक्स। क्या होगा? सिक्स, ठीक है। कि लेट नहीं करना, चाहे जल्दी आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो ये मेथड काम में लेना है। तो इसका राइट आंसर जो है वो क्या होगा? बी। बी इसका राइट आंसर होगा। The desired quantity of free residual chlorine in a drinking water. Free residual chlorine की अमाउंट पूछी है ड्रिंकिंग वाटर में। तो देखो जब भी हम क्लोरीनेशन करते हैं तो जब भी हम क्लोरीन मिलाते हैं पानी में तो कुछ मात्रा तो जो है वो बचेगी, फ्री बचेगी, कुछ जो है वो तो जो है बाइंड कर लेगी, ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल्स को। तो क्या होता है कि फर्स्ट 24 आवर्स में, फर्स्ट अगर 24 आवर्स की अगर बात करें तो फ्री रेसिडुअल वॉल्यूम जो है वो 0.5 mg पर लीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। 0.5 mg पर लीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इसके अंडर अंडर होना चाहिए। बट अगर मैं आफ्टर 24 आवर की बात करूं तो जो है ये 0.2 mg पर लीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 0.2 mg पर लीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे जो है आफ्टर 24 आवर या बिफोर 24 आवर नहीं पूछा है, तो नहीं पूछा है तो क्लोरिनेशन से ही हम स्टार्ट करेंगे। इसका मतलब ये है कि हम मैक्सिमम वैल्यू जो है हो सकती है फ्री क्लोरीन की एक वाटर में, ड्रिंकिंग वाटर में, वो हम बताएंगे, तो वो होती है मैक्सिमम कितनी, 0.5 mg पर लीटर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, डी। हीमोटाइसिस is, haemoptysis क्या है, तो हीमोप्टाइसिस होता है sputum in the, sorry blood in the sputum, ठीक है। ब्लड इन फीसेस जो है उसको हम कहते हैं मेलेना, मेलेना, ठीक है। अगर स्ट्रॉन्ग, अगर जो है स्ट्रॉन्ग स्टूल के साथ में आ रहा है तो मेलेना, और अगर लूज स्टूल के साथ में आ रहा है तो उसको हम कहते हैं डिसेंट्री। क्या कहते हैं, डिसेंट्री। ब्लड इन यूरिन होता है हिमेचूरिया, और ब्लड इन वोमिट होता है हिमेटेमेसिस, और ये होता है हीमोप्टाइसिस। तो राइट आंसर क्या होगा, A. Hormones are produced by, hormones जो होते हैं वो किसके द्वारा प्रोड्यूस किए जाते हैं, तो हार्मोन जो हैं देखो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों प्रकार की जो ग्लैंड हैं वो हार्मोन सिक्रेट करती हैं। एंडोक्राइन जो हैं वो डायरेक्टली ब्लड में सिक्रेट करती हैं, और एक्सोक्राइन जो हैं वो डक्ट में रिलीज करती हैं, फिर वो एब्जॉर्ब होता है वहाँ से और फिर जाता है वो कहाँ, ब्लड में, ठीक है। जबकि एंडोक्राइन जो हैं वो रिलीज कर देती है किसमें, डायरेक्टली ब्लड में। तो ये आपको आंसर मिल गया, आंसर बी क्या होगा इसका। जबकि एपोक्राइन ग्लैंड जो हैं वो स्किन में प्रेजेंट होती हैं, जो कि स्वेटिंग वगैरह करती हैं, ठीक है। होलोक्राइन ग्लैंड जो हैं वो भी स्किन में ही होती हैं, जो कि सीबम का निर्माण करती हैं।
तो इसका राइट आंसर क्या होगा? B. Recommended maximum noise level for human being, ठीक है, कि रिकमेंडेड मैक्सिमम नॉइज लेवल जो है वो क्या हो सकता है? तो रिकमेंडेबल मैक्सिमम नॉइज लेवल जो हो सकता है वो हो सकता है 110 टू 130 डेसिबल, ठीक है, 110 से 130 डेसिबल तक एक ह्यूमन जो ईयर है वो सुन सकता है, मैक्सिमम नॉइज़ जो है वो सुन सकता है, उसके बाद नहीं सुन सकता है वो, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो क्या मानेंगे हम? सी। सी जो है वो इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि डी जो है वो बहुत ज़्यादा हो गया, उस समय तो लोग बहरे हो जाएंगे, ठीक है। तो बी जो है वो इसका राइट आंसर नहीं जाएगा, क्या जाएगा? सॉरी बी नहीं जाएगा, क्या जाएगा? सी जो है वो इसका राइट आंसर जाएगा। Sand bag are used to prevent, sand bag जो हैं वो क्यों यूज़ किए जाते हैं? इंटरनल रोटेशन के लिए, थाई का इंटरनल रोटेशन के लिए यूज़ किए जाते हैं, फुट ड्रॉप में यूज़ किए जाते हैं, रिस्ट ड्रॉप में यूज़ किए जाते हैं, या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका राइट आंसर होगा all of the above. Sand bag जो है वो सपोर्टिव डिवाइस है, जब किसी बोन या फिर एक लेग या फिर हैंड की बोन को हमें जब फिक्स करना होता है तो उस समय जो है सिलिका बैग जो है मतलब जो है डस्ट उसमें भर के, मिट्टी भर के और लटका देते हैं, ताकि ये ट्रैक्शन में भी हेल्प करते हैं और पोजीशन बनाने में भी हेल्प करते हैं। तो सैंड बैग जो है वो सारे ही काम जो है वो करता है। नेक्स्ट है best method of refuse disposal in hospital. Hospital में जो बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट जो है उसके लिए बेस्ट मेथड पूछा है। तो बेस्ट मेथड तो देखो किसी चीज़ को जला देना ही है, मीन्स इंसिनरेशन जो है वो इसका बेस्ट मेथड होगा। कंट्रोल टिपिंग में हम क्या करते हैं, एक चौकोर टाइप का गड्ढा खोद के जो है उसमें हम जो है चीज़ें भरते जाते हैं और फिर उस गड्ढे को जब वो भर जाता है तो उसको मिट्टी डाल के जो है वो ढक देते हैं। डंपिंग क्या होता है कि कोई ऐसा स्थान जो यूज नहीं आ रहा हो, क्राउडेड प्लेस से जो है बहुत ही दूर हो, वहाँ पे ओपन सोर्स में, ओपन एनवायरनमेंट में चीज़ों को डाल देना, ठीक है, वो होता है डंपिंग। एक होता है कंपोस्टिंग कि ऐसा जो आइटम, ऐसी थिंग्स जो कि मतलब गल सके, ठीक है, उनको क्या है गलने के लिए छोड़ देते हैं ताकि वो ऑटोमेटिक जो है टाइम के हिसाब से जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी, डिजनरेट हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए। मेल सेक्स हार्मोन को हम क्या कहते हैं? Gonadotropin releasing hormone G N R H, ठीक है। क्या वैसोप्रेसिन को कहते हैं? वैसोप्रेसिन तो ए डी एच जो है एंटी डायूरेटिक हार्मोन कहते हैं। यस, टेस्टोस्टेरोन जो है वो कहते हैं मेल सेक्स हार्मोन को। एफ एस एच जो है वो पिट्यूटरी से सिक्रेट होता है और फॉलिकल्स जो है उनको स्टिमुलेट करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो है वो मिल गया आपको क्या? टेस्टोस्टेरोन।
Which of the following is a potassium sparing diuretic? Potassium sparing diuretic जो है उसको हमें चूज करना है, वो होती है स्पायरोनोलैक्टोन। डाइमॉक्स जो है वो ब्रांड नेम है किसका? एसिटाजोलामाइड का। एल्डेक्टोन जो है वो ही है क्या? स्पायरोनोलैक्टोन। टेस्टोस्टेरोन तो ये हार्मोन है और मैनिटोल एक ऑस्मोटिक डायूरेटिक है। तो इसका राइट आंसर जो है वो क्या होगा? पोटेशियम स्पायरिक इफेक्ट जो है वो ऑस्मोटिक डायूरेटिक नहीं लाती है, वो कौन लाता है? स्पायरोनोलैक्टोन, जो कि एक पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक है। मीन्स ये पोटेशियम जो है उसको बॉडी में बचा के रखती है, उसकी जगह जो है हाइड्रोजन आयन को निकाल देती है। ठीक है, पॉजिटिव आयन के रूप में ये किसको रखती है? पोटेशियम को। ठीक है, हाइड्रोजन को जो है वो रिलीज कर देती है, तो अपनी बॉडी में जो है वो हाइपरकैलेमिया देखने को मिलता है, जिस वजह से जो है टाल और पीक टी वेव भी देखने को मिलती है। ठीक है, नेक्स्ट है 39 degree centigrade is equal to, 39 degree centigrade जो है वो किसके इक्वल होता है? तो देखो ये हमें जो है वो फॉर्मूला से निकालना पड़ेगा। हमें डिग्री सेंटीग्रेड दी गई है तो हमें क्या निकालना है? फ़ारेनहाइट। फ़ारेनहाइट जब हम निकालते हैं तो डिग्री सेंटीग्रेड जो है ये फॉर्मूला होता है, डिग्री सेंटीग्रेड होना नौ बटा पाँच प्लस में थर्टी टू। ठीक है, नौ बटा पाँच को आप वन पॉइंट एट भी लिख सकते हो। तो डिग्री सेंटीग्रेड कितना है? थर्टी नाइन उना ये कितना हो गया? One point eight plus thirty two. इनको जब हम कैलकुलेट करेंगे पूरा तो आएगा हंड्रेड पॉइंट टू डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, जब यही क्वेश्चन अगर उल्टा दिया होता, सेंटीग्रेड का फॉर्मूला पूछा होता, सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना पूछा होता, तो ये हो जाता फाइव बटे नाइन उना फ़ारेनहाइट कितना है? माइनस थर्टी टू। ठीक है, तो हमें मिल जाता क्या? सेंटीग्रेड मिल जाता। Islet of Langerhans are present in, islet of Langerhans जो हैं वो प्रेजेंट होती हैं पेनक्रियाज में। कहाँ प्रेजेंट होती हैं? पेनक्रियाज में। स्टोमक में प्रेजेंट नहीं होती, स्टोमक में होती है चीफ सेल। ठीक है, ब्रेन जो है वहाँ नहीं होती हैं, ओवेरी जो है वहाँ नहीं होती हैं। ठीक है, आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस कहाँ देखने को मिलती हैं? पेनक्रियाज में। एमसीएच सर्विस इंक्लूड्स, एमसीएच जो सर्विस होती है मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ में क्या-क्या शामिल है? तो मैटरनल और चाइल्ड हेल्थ में अंडर फाइव क्लिनिक शामिल है, pre natal and post natal care शामिल है, फैमिली प्लानिंग सर्विस शामिल है। इसका मतलब राइट आंसर क्या होगा? All of the above.
एमटीपी एक्ट कब पास हुआ था? क्या 2000 में, 1977 में, 1983 में? 1983 में तो आई थी नेशनल हेल्थ पॉलिसी, या 1972 में? यस, 1972 में जो है एमटीपी एक्ट जो है वो आया था। The vitamin which is involve in fat, protein and carbohydrate digestion. देखो एक ही एग्जाम में दोनों क्वेश्चन आए हुए हैं, पहले आ चुका है ये क्वेश्चन, अगर अभी आपको याद हो, लेकिन वहाँ पे डिटेल में नहीं आया था। वहाँ पे सिर्फ ये पूछा था कि कौन सा विटामिन जो है वो फैट, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के डाइजेशन में हेल्प करता है। वहाँ सिर्फ और सिर्फ लिखा था विटामिन बी। यहाँ अब जो है विटामिन बी के नाम आ गए हैं, तो विटामिन बी थ्री जो है वो करता है, विटामिन बी थ्री जो है वो हेल्प करता है किसमें? फैट, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म में। तो इसका आंसर होगा क्या? नियासिन। ठीक है, विटामिन बी वन होता है थायमिन, विटामिन बी सिक्स होता है फोलिक एसिड। ठीक है, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं poliomyelitis is transmitted through. Poliomyelitis जो डिजीज़ है, पोलियो जो कोज करती है, जिसके लिए हम ओपीवी की खुराक पिलाते हैं, वो किसके थ्रू फैलता है? तो ये देखो कंटामिनेटेड जो फीसेज जो है उनसे फैलता है। किससे होता है? कंटामिनेटेड फीसेज से होता है। बहुत ही रेयर केस में जो है ये एयर ट्रांसमिट के द्वारा भी देखने को मिलता है। बहुत ही रेयर केस में ये एयर ट्रांसमिट के द्वारा भी देखने को मिलता है, बट हैंड चेकिंग से जो है वो नहीं होता है, दूसरों के कपड़े पहनने से नहीं होता है। तो देखो क्या ये ब्लड बोर्न डिजीज़ है? बिल्कुल नहीं। क्या ये एयरबोर्न डिजीज़ है? यस है, बट कैसे? रेयर केस में है। तो रेयर केस तो यहाँ पूछा नहीं है मेरे ख्याल से, तो ये आंसर नहीं होगा। क्या ये वेक्टर बोर्न डिजीज़ है? क्या ये मच्छर कीट पतंगों से फैलती है? बिल्कुल भी नहीं। तो क्या ये वाटर से फैलती है? यस फैलती है। कि जब जो है फीसेज वाला कंटामिनेटेड वाटर जो है अगर किसी ने इंजेस्ट कर लिया है तो उसको पोलियो जो है वो होता है, हो ही जाएगा। तो कंटामिनेटेड जो है वाटर जो है वो किससे कंटामिनेटेड होना चाहिए? फीसेज जो है उनसे कंटामिनेटेड जो है वो होना चाहिए, तो वो क्या जो है ट्रांसमिशन में हेल्प करेगा। तो पोलियोमाइलाइटिस जो है वो कंटामिनेटेड वाटर से होगी। Maximum amount of blood loss during delivery, during delivery जो है maximum amount of blood loss पूछा है। That is considered to be within normal limit. Maximum पूछा है बट नॉर्मल पूछा है, जो कि नॉर्मल लिमिट के अंदर आए। ठीक है, तो एक नॉर्मल डिलीवरी जो है उसमें जो है ढाई सौ से पाँच सौ एम एल जो है वो ब्लड लॉस जो है वो उसको हम मानते हैं नॉर्मल।
ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि जहाँ तक 500 सौ एम एल ब्लड लॉस होता है वहाँ तक हम नॉर्मल ब्लड लॉस मानते हैं ड्यूरिंग लेबर। तो खोज लो आंसर, 700 है नहीं, 300 जो है वो नॉर्मल में ही आ गया, 100 जो है वो भी नॉर्मल में ही आ गया, बट नॉर्मल का मैक्सिमम वैल्यू क्या है 500। तो राइट आंसर क्या होगा 500 M L. Commonest cause of C V A cardiovascular cerebrovascular accident stroke जिसको हम कहते हैं, स्ट्रोक का मोस्ट कॉमन कॉज जो है वो क्या है? स्ट्रोक का मेन जो कॉज है वो होता है हमेशा एक थ्रोम्बस की। ये मान लो कि ये कोई आर्टरी है जो कि जा रही है ब्रेन में, यहाँ पे अगर कोई थ्रोम्बस जम गया है या कोई हीमोलाइटिक जो क्लोट हो सकता है जो कि आगे जो है ब्लड को नहीं जाने देता। यहाँ तक आर्टरी पूरी भरी हुई आ रही थी बट यहाँ पे जो है कम ब्लड फ्लो जो है वो जा रहा है या फिर कंप्लीट ही स्टॉप हो गया है, मिस थ्रोम्बोसिस जो है वो यहाँ हो गया है, तो उस कंडीशन में जो है वो कोज होता है सेरिब्रोवैस्कुलर एक्सीडेंट स्ट्रोक। ठीक है, एम्बोलिज्म जो है वो इसका मेन कारण नहीं है, स्पाज्म जो है वो उससे हो सकता है बट बहुत कम कंडीशन में होता है। इसका नंबर दो पे जो कारण आता है वो आता है हेमरेज, नंबर वन पे आता है थ्रोम्बोसिस, नंबर तीन पे आएगा स्पाज्म। ठीक है, तो थ्रोम्बोसिस जो है वो मेन कॉज है किसका, स्ट्रोक का। Temperature of water of preparing hot water bag, hot water bag जो है उसका टेम्परेचर जो है वो कितना माने नॉर्मल, तो वो होता है साठ से पैंसठ डिग्री जो है सेंटीग्रेड का टेम्परेचर उसमें भरना होता है। ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं, और वो भी जो है दो तिहाई जो है भरना होता है। कितना, दो तिहाई, ताकि जो एयर जो है वो उसमें सर्कुलेट हो अच्छे से। Hormonal contraceptive are, hormonal contraceptive कौन कौन से हो सकते हैं? क्या इम्प्लांट वाले मीन्स जैसे कॉपर टी लगाते हैं, यस, वो क्या है हार्मोनल मेथड में ही आती है क्योंकि वो हार्मोन जो है वो सिक्रेट करती है। इंजेक्टेबल आते हैं क्या हार्मोनल मेथड में? यस आते हैं। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव होते हैं कुछ हार्मोनल? यस होते हैं, माला डी माला एन जो हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ the above जो है वो इसका राइट आंसर होगा। Cerebellum is concerned with, cerebellum जो है वो किससे रिलेटेड है? तो सेरिबेलम जो है वो रिलेटेड है मस्कुलर मूवमेंट के कोऑर्डिनेशन से। मस्कुलर मूवमेंट जो है उसके कोऑर्डिनेशन को कंट्रोल करता है कौन? सेरिबेलम। विजन और परसेप्शन जो है वो ऑक्सीपिटल लोब में होता है, ऑक्सीपिटल लोब जो है वहाँ सिचुएटेड होता है, जबकि मेमोरी जो है वो हिप्पोकैम्पस जो है उस पार्ट में होती है।
हिप्पोकैम्पस पार्ट जो है ब्रेन का वो कंट्रोल करता है किसको, मेमोरी को, जबकि सेरिबेलम जो है वो को, वो कंट्रोल करता है मोमेंट्स को, मोमेंट्स को जो है वो कोऑर्डिनेट करता है। आपने देखा होगा कि जो एक्सेसिव ड्रिंकिंग करते हैं, एक्सेसिव ड्रिंकिंग का मतलब ज़्यादा पानी पीते हैं वो नहीं, जो अल्कोहल ज़्यादा लेते हैं, एक्सेसिव अल्कोहल जो लेते हैं, ठीक है, तो अल्कोहल जो है वो डायरेक्टली सेरिबेलम जो है उसको अफेक्ट करती है। इसीलिए एक टाइम के बाद, जैसे कि हो सकता है पाँच सात साल हो गए उसको कंटिन्यू पीते हुए, तो आज वो अगर वो बंदा पिया हुआ भी नहीं है तो भी वो है एक जगह सीधा खड़ा नहीं रह पाएगा, क्योंकि सेरिबेलम जो है उसको अफेक्ट करती है अल्कोहल, ठीक है। तो इस प्रकार से आप याद रख लो इसको। तो सेरिबेलम जो है वो कोऑर्डिनेशन जो है मस्कुलर मूवमेंट जो है उसमें कोऑर्डिनेट करती है। Position most suitable for unconscious patient, unconscious patient के लिए जो है कौन सी पोजीशन जो है वो सूटेबल रहेगी। देखो पोजीशन यहाँ पे जो पेशेंट है वो अनकॉन्शियस है, अनकॉन्शियस है तो इसका मतलब ये है कि जो भी ओरल सिक्रेशन बन रहे हैं उनको वो एस्पिरेट कर सकता है। तो एस्पिरेट कर सकता है तो क्यों ना हम उसको एक ऐसी पोजीशन दें जिसमें कि जो उसके ओरल सिक्रेशन बन रहे हैं वो साइड में से निकल जाएं, साइड में जो है ड्रेन हो जाएं। तो इसका मतलब ये है कि उसको साइड लाइन पोजीशन हम दे दें, जिसको हम कहेंगे क्या, सेमी प्रोन पोजीशन। क्या कहेंगे, सेमी प्रोन पोजीशन। पूरी प्रोन पोजीशन जो है वो नहीं देते हैं। सुपाइन पोजीशन जो है वो अनकॉन्शियस पेशेंट में हम देते हैं, ठीक है। बट अगर अनकॉन्शियस पेशेंट अगर हॉस्पिटल में है तो ही हम सुपाइन पोजीशन देते हैं, क्योंकि अगर हॉस्पिटल में अनकॉन्शियस पेशेंट है तो मोस्टली वो क्या है, इंट्यूबेटेड मिलते हैं, मीन्स वो कहाँ होंगे, आईसीयू में होंगे मोस्ट ऑफ। तो आईसीयू में होंगे तो चाहे सुपाइन पोजीशन वहाँ दे सकते हैं, क्योंकि पेशेंट जो है वो इंट्यूबेटेड है, उसका एयरवे ऑब्स्ट्रक्ट नहीं है, एस्पिरेशन के चांसेस वहाँ नहीं हैं, और होते भी हैं तो टाइम टू टाइम वहाँ पे सक्शनिंग करते हैं, ठीक है। तो अगर आउटसाइड की अगर मैं बात करूँ और पेशेंट अगर अनकॉन्शियस देखने को मिले हमें, तो हम जो है प्रायोरिटी पे कौन सी पोजीशन देंगे, वो देंगे semi prone position, side line position. Fowler position जो है वो कॉन्शियस पेशेंट में दी जाती है ताकि एयरवे जो सर जो है वो पेटेंट रहे, एयरवे ब्रीदिंग जो है वो अच्छी हो, ठीक है। तो ब्रीदिंग को प्रमोट करने के लिए जहाँ पे, क्योंकि ये पोजीशन जो है वो अलाउ करती है लंग्स जो हैं वो इजी एक्सपेंड हों, ठीक है। तो सुपाइन पोजीशन जो है वो मोस्टली जो है कॉन्शियस पेशेंट में दी जाती है।
The function of the choroid plexus, choroid जो प्लेक्सस है उसका फंक्शन जो है वो क्या है? टू प्रोड्यूस ब्लड, ब्लड जो है वो प्रोड्यूस करती है, कहाँ से प्रोड्यूस होता है? बोन, बोन मेरो जो है वो प्रोड्यूस करता है, ठीक है। लिम्फ जो है वो इंटरस्टिशियल जो स्पेस है वहाँ से निकलता है। एंडोलिम्फ और पेरीलिम्फ जो हैं वो होते हैं ईयर में, वो होते हैं कहाँ? ईयर में, ठीक है। टू प्रोड्यूस सी एस एफ, वो सी एस एफ जो है वो ही प्रोड्यूस करता है कौन? कोरोइड प्लेक्सस। ये क्वेश्चन जो है वो बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। सी एस एफ कौन प्रोड्यूस करता है? कोरोइड प्लेक्सस, ठीक है। तो ये थे ESIC में आए हुए क्वेश्चन। ESIC 2004 में ये क्वेश्चन आए थे। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं, आपको बहुत ही सिंपल लग रहा होगा, बट एग्जाम टाइम में यही क्वेश्चन जो है वो बहुत ही हार्ड लगते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बट कहने को बहुत ही रेशनल वाइज क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो ऐसे ही और पेपर हम सॉल्व करने आगे वाले जो है टाइम में। तो अगर वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। इस जो वीडियो है उसके डिस्क्रिप्शन में आपको जो है टेलीग्राम ग्रुप का जो है लिंक मिलेगा, आप हमारा जो है टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपको बहुत सारा कंटेंट मिलेगा। Thank you.